झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर शहीद अभिषेक कुमार साहू के परिवार से मिलने चोरेया गांव पहुंचे और शहीद के परिवार से मुलाकात की। इस दौरान मंत्री ने परिवार को आश्वासन दिया कि सरकार शहीद के परिवार के साथ है, साथ ही परिजनों को हर संभव मदद करने का भरोसा भी दिलाया। बादल पत्रलेख ने परिजनों को आश्वस्त किया कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में शहीदों के परिजनों को पूरे सम्मान के साथ और संवेदनाओं के साथ सहयोग दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि वर्तमान सरकार शहीदों के बलिदान का सम्मान करते हुए उनके परिजनों को नियमों के प्रावधान के तहत सारी सुविधाएं मुहैया कराएगी। साथ ही स्कूल व स्टेडियम का नाम शहीद अभिषेक कुमार साहू के नाम पर रखने के लिए संबंधित विभाग से समन्वय स्थापित किया जाएगा। वहीं ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री को दिए गए मांग पत्र से मंत्री को मौके पर अवगत कराया और यह मांग रखी कि शहीद का परिवार कृषि से जुड़ा हुआ है तो उनके भाई को कृषि विभाग में ही समायोजित कराया जाए। इस पर मंत्री उपचुनाव में मुख्यमंत्री की व्यस्तता का जिक्र करते हुए कहा कि उपचुनाव समाप्त होते ही मुख्यमंत्री से मिलकर इस पर जरूर विचार किया जाएगा। The Indiabulletin के लिए रांची से सहयोगी कृष्णा के साथ झारखंड से शमीम अहमद की रिपोर्ट।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.